नमस्कार दोस्तों, सरीर बन गया है बीमारियों का घर तो करे या महा उपए जी हाँ दोस्तों, कभी-कभी व्यक्ति के सरीर में इतने सारी बीमारिया घर कर जाती है कि व्यक्ति परेशान हो जाता है, एक बीमारी ठीक नहीं होती है और दूसरी बीमारी आती है कभी-कभी डवाई करने पर डॉक्टरों का इलाज कराने पर भी विमारी ठीक नहीं होती है और व्यक्ति दर्श से परिशान होता है कई ऐसे कारण हो कभी-कभी गरहों के बूरे प्रभाव के कारण विमारी आती है कभी-कभी नेगेटिव उर्जा के कारण भी व्यक्ति परि सरीर में नई नई वीमारी परिशान करती देखती है, कभी-कभी डॉक्टर और इलाज करने वाले भी हाथ खड़े कर देते हैं, तब व्यक्ति परिशान हो जाता है, और उसको कोई इलाज नहीं मिल रहा हुता है, तो इसके लिए हमारे सास्त्रों में वर्सों से मंत्रची किस एक इससा बताई गही है, हमारे सास्त्रों में कई ऐसे मंत्रे मंत्र बताए ले हैं, जिस से हमारे रोसी-मोंथ, भीमारीयों का इलाज करतेती हैं, आज मैं आपको, सरicket से मंत्रीन थीक नहीं हो रही है, तो इसके लिए महा उपाय बता रहूं, इसके लिए रुगवेद में भगवान शीव का त्रम्ब का मृत्यून जय मंत्र बताया गए जो भई, सोक, पेड़ा और मृत्यू को हरने वाला मंत्र बताया गए इसका महा उपाई बता रहो जिस मंत्र को त्रम्ब का मंत्र कहा जाता है मृत्यून जय मंत्र कहा जाता है या मृतिन जव संजीवनी मंत्रा भी कहा जाता है। दोस्तों जब आपको बीमारी छोड़ नहीं रही है। आप परेशान हो रहे हैं। कोई इलाज काम नहीं कर रहे हैं। तब इस्वर की सरण में जाना ही एक उपाए है। और इसके लिए अच्चो में उपाई बता रहा हूँ। इसको पूरे विश्वास और स्रद्धा से करने से आपको चंद दिनों के अंतर सरीर से वीमारी हटना दूर हो जाएगी। और कभी-कभी सारी मांसी ऐसी वीमारी होती है। जिसका इलाज ढूंटना मुश्किल होता आईये जानते हैं दोस्तों इसके लिए उपाई इसके लिए आपको मुश्किल होता है। रजस्तमस सतों सर्वतों व्याथ है पोशण करने वाला है और सुगंदी फेलाने वाला है। इस मंतर का उपाई इस तरह करने है। आप स्थान करने जाओ तब स्थान कर लेने के बाद लास्ट एक लोटा तामबे का जलका बढ़ना है। और उस लोटे को इस तरह पकड़ कर इस मृत्यून जय मंतर को ग्यारा बार पढ़ना है। इस तरह लोटे को पकड़ना है कि आपके अवाज की द्वनी पानी में पढ़े। इस तरह लोटा पकड़ कर बोलना है। ओम त्रम्बकम यजा महे सुगंदी पुष्टी वर्दनम पूर्वारुक में वंदनात मृत्यूर मौक्षी मामृतात। इस मंत्रा को ग्यारा बार बोलने के बाद लाश्ट उस लोटे का जल आपके शरीर पर डाल देना है। इससे आपके शरीर से पूरी नेगेटिव उर्जा दूर होगी। ग्रहों का बूरा प्रभाव होगा वो दूर होगा। आपके उपर कोई छाया होगा नजर दोस्त तो वो भी ठीक होगा। और आपकी वीमारी में यह मंत्र का इस प्रयोग को करने से संजिवनी की तरह काम करेगा। इसलिए इस मंत्र को संजिवनी मंत्र भी कहा जाता है। रोजस्तान करने के बाद छिल ले एक लोटा जलका बर कर ताम्बे का लोटा लोटा अच्छा है या श्टीलका लेने का है, इसमें प्लास्टिक का तब Güल नहीं उज्ब करना है। लोटा लेकर पानी से बर कर उसमें ऐसे पकड़ना है कि आपके आवाज की द्वनी पानी में पड़े इस मंत्र को ग्यारा बार बोलने के बाद वो जल को आपके सरीर पर महदेव का नाम लेकर छड़ा दिना तो यह प्रयोग आपके सरीर से नेगेटिव उर्जा पदूर करके आपकी सारी बीमारिया सारे कश्ट सारे दुख दर्द दिरे दिरे तवाई की तरह काम करके ठीक करें दोस्तों अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें सेर करें और ऐसे ही नहीं नहीं क्योंकि अक्ट्यू प्रेशर और आइनवेद के वीडियो को देखने के लिए मेरी यूटूब चैनल प्रमग्यान को सब्सक्राइब करें नमस्कार स्वस्त रहो मस् निरो वीडियो